जैसे आप सबको अभी अभी बताया गया है कि अगले 20
जुलाई को दिल्ली में आसियान 10 देशों का साथ ट्रेडिशनल मेडिसिन के सिलसिले में एक कॉन्फ्रेंस यहाँ अनुष्ठित होंगे। और इस कॉन्फ्रेंस में आप सबको मालूम है कि हमारे आसियान देशों का साथ जो एक बड़ी अच्छी रिश्ता है, इस रिश्ता को और भी मजबूत बनाने के लिए हम एक साथ मिलकर परंपरागत चिकित्सा पद्धति के सिलसिले में हम बातचीत करेंगे। और पिछली बार 2013 में परम आदरणीय प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में मिनिस्ट्री ऑफ आयुष ने दिल्ली में ही हमारे
आसियान कॉन्फ्रेंस 2013
हम्म,
डब्ल्यू एच ओ के सहयोग से 2013 में किया था।
तो अब माननीय प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में जो भी हमारी प्रगति हुई है, इस प्रगति को देखते हुए अगले दिनों में हमारे इस पद्धति को हम और आगे बढ़ाने के लिए विशेष रूप से बैठक आयोजन की गई है। और
दिल्ली डिक्लेरेशन हुआ था तो उसी का फॉलो अप है सर।
2014 में जो भी दिल्ली का डिक्लेरेशन हुई थी, इस सिलसिले में विशेष रूप से कनेक्टिविटी, कॉमर्स और कल्चर, इन तीनों बिंदु पर विशेष रूप से ध्यान दिया गया था और, और अगले दिनों के लिए लक्ष्य के हिसाब से प्रस्तुत किए गए थे। तो हमारा ही मानना है कि आप पिछली 9 साल के अंदर आयुष सेक्टर ने परम आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में जो भी विकास यात्रा पर विशेष रूप से पहचान बनाने में सफलता प्राप्त की है। हमारे पड़ोसी दस देशों का साथ हम इसी व्यवस्था को और भी आगे बढ़ाने के लिए इस कदम को हम उठाने जा रहा है। और हमारी पड़ोसी देश का साथ हमारी जो तालमेल है, विशेष रूप से जो सिमिलरिटी है, जियोग्राफिकल हो, सिविलाइजेशनल हो, कल्चरल हो, इस many ways we have so many commons, historical and also the rich biodiversity. तो सारी चीज़ों को देखते हुए हम चाहते हैं कि हमारी एक होलिस्टिक वर्किंग रिलेशनशिप बने, ताकि अगले दिनों में हम परंपरागत पद्धति को और भी आगे बढ़ाने में सफलता प्राप्त करें। और अब तक हमारी जो भी विकास संभव हुई है, इस विकास को देखते हुए आज डब्ल्यू एच ओ ने भी उनकी एक्सटेंशन कार्यालय हिंदुस्तान में भी उन्होंने बनाए हैं और भारत को ही इस चिकित्सा पद्धति को आगे बढ़ाने के लिए नेतृत्व सौंपे हैं। तो ये हमारे बहुत बड़ी जिम्मेदारी है और हम चाहते हैं कि हम पड़ोसी देश का साथ मिलकर इस एजुकेशन, रिसर्च और प्रैक्टिस सारी चीज़ों को हम आगे बढ़ाएं। तो हमारे इस कॉन्फ्रेंस में पिछली जो भी डिक्लेरेशन हुई थी और जो भी निर्णय हुई थी, इस पर भी डिटेल पे चर्चा होंगे उपलब्धि के सिलसिले में। और अब तक अलग-अलग देश में जो भी व्यवस्था खड़ा हुई है परंपरागत चिकित्सा पद्धति के सिलसिले में, चाहे म्यांमार हो, थाईलैंड हो, वियतनाम हो, लाओस, ब्रुनेई, कंबोडिया हो, सिंगापुर हो, इंडोनेशिया, मलेशिया, फिलीपींस, सारे देश में जो भी पिछले दिनों में विकास हुई है, इस ट्रेडिंग के सिलसिले में हो, इन्वेस्टमेंट में हो, इंस्टीट्यूशन में हो, रिसर्च में हो, रेगुलेटरी फ्रेमवर्क के सिलसिले में हो, सारे बिंदु पर डिटेल पे चर्चा किया जाएगा।
So I believe this is a very, very important occasion for all of us, and particularly whatever experience we have gathered in the last 30 years of our most cordial relationship, and we want to strengthen more and more by way of working together, by way of developing more and more better understanding. And I believe with this particular kind of initiative, in the near future, the traditional medicine, as it is already been proved that it is a very, very important solution to the challenges faced by the human being in this globe. And I hope that with the participation of, uh, the expert and other resourceful, uh, kind of institution, this event will be a grand success. And today, particularly for this curtain raisers event, we have invited all of you. And with your kind support, Ministry of Ayush under the dynamic leadership of Honorable Prime Minister Narendra Modi ji, in the last 9 years, you have also witnessed how this ministry has developed in many parameters and also could able to draw the attention of the people of the globe, and with its significant achievement, remarkable achievement in the sector of education, research and development, and in the sector of service and manufacture. And this is how India, under the dynamic leadership of Honorable Prime Minister, could able to position its strength and ability in the center stage of the globe. Thank you. Yes.
<clears throat> Thank you, sir. Uh, the floor is now op- the floor is now open for questions. I would request, uh, the members to identify themselves and their organizations before asking your question. Thank you, please.
Sir, मैं श्रीकांत भाटिया हूँ, मेरा न्यूज़पेपर है संवाद सिंधी और अवाम हिंद। सर, पिछले कुछ सालों में कैंसर और डायबिटीज़ के पेशेंट्स बहुत ज़्यादा बढ़े हैं और जो कैंसर की दवाइयाँ हैं, जो एलोपैथी की दवाई तो आउट ऑफ रीच होती है बहुत पे-, अ, जो पेशेंट्स हैं। क्या आपकी जो रिसर्च चल रही है, अभी सर ने कुछ बताया कैंसर के बारे में, तो क्या ऐसी दवा ईजाद कर दी गई है हिंदुस्तान में कि जो कैंसर में कारगर हो, और साथ क्या एक कैंसर और इस पर डायबिटीज़ पर सेमिनार में एक अलग, इस विषय पर एक अलग से कोई सेमिनार और सिंपोजियम आयोजित किया गया?
कैंसर के ऊपर कोई दवाई ईजाद कर गई ऐसा दावा नहीं करना चाहिए जब तक कोई सब्सटेंशिएट न हो, लेकिन बहुत सारे कार्य हुए। मैं कुछ एक दो प्रमाण देना चाहूँगा कि जैसे एम्स के साथ पिछले दिनों में हमारा जो Central Council for Research in Ayurveda Sciences है, उनको उनका एक काफ़ी अच्छा स्टडी हुआ है। ढाई सौ से ज़्यादा ब्रेस्ट कैंसर के पेशेंट पर एडजुवेंट आयुर्वेदिक आयुर्वेद मेडिसिन का एडजुवेंट ऐड करने के बाद ये ये पाया गया कि कैंसर की जो पॉपुलर जो स्टैंडर्ड ट्रीटमेंट है उसका साइड इफेक्ट कम हुआ, उसकी बायोअवेलेबिलिटी बढ़ी और पेशेंट का क्वालिटी ऑफ लाइफ काफ़ी ठीक हुआ। ये एक प्रमाण है। दूसरा, हम लोग इंटीग्रेटिव मेडिसिन के ऊपर काफ़ी पिछले दिनों में काम करें स्वास्थ्य मंत्रालय के साथ मिल करके। जैसे नेशनल कैंसर इंस्टीट्यूट है झज्जर में, तो वहाँ इंटीग्रेटिव आयुष का हमारा ऑल इंडिया इंस्टीट्यूट ऑफ आयुर्वेद का एक्सटेंशन वहाँ काम कर रहा है कैंसर पेशेंट को सुविधा देने के लिए। ऐसे ही ये इंस्टीट्यूट के अंदर भी इंटीग्रेटिव कैंसर ओपीडी और उनके ट्रीटमेंट की सुविधा है। बहुत सारे ऑप्शंस हैं, तो ये कहना थोड़ा ज़्यादा हो जाएगा कि क्योर खोज लिया गया, क्योंकि ढाई सौ प्रकार के कैंसर होते हैं और सभी प्रकार के कैंसर के अलग अलग अप्रोच है, लेकिन इस दिशा में काफ़ी काम हुआ है। प्रमुख रूप से आसियान के इस कॉन्फ्रेंस के बारे में माननीय मंत्री जी ने जो बताया, मैं सर आपकी अनुमति से एक दो डाटा ऐड कर देता हूँ सर, जो आपने कहा उसी को सब्सटेंशिएट करने के लिए कि ये जो आसियान देश है ये सब मिलकर के उसका जो टोटल क्षेत्र है वो विश्व के पंद्रह प्रतिशत क्षेत्र को कवर करता है और उसमें विश्व की तीस प्रतिशत आबादी रहती है और इसका टोटल बिजनेस है वो सात सात सेवन पॉइंट फोर्टी वन ट्रिलियन का है। इसमें हमारा जो देश का ट्रेड है वो दस परसेंट उनके साथ ट्रेड हमारा उनके साथ है, तो ये बहुत बड़ा एक कंपोनेंट है। बहुत हमारी एक्ट ईस्ट पॉलिसी के साथ भी सब्सटेंशिएट करता है। मंत्री माननीय मंत्री जी ने जो कहा उसी को मैं आगे बढ़ाते हुए ये आप सबको जानकारी देना चाहूँगा कि पिछले वर्षों में आयुष सेक्टर ने अपने देश में आशातीत प्रगति करी है कि जैसे हमारे पास उसके कुछ एविडेंसेस है, थर्ड जो थर्ड पार्टी स्टडीज होते हैं, जैसे सीआईआई का एक स्टडी है, ऐसे वेद एंड कोरिया का एक स्टडी है 2014 का। उस समय जो सेक्टर की साइज थी मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर की वो बाईस हजार करोड़ के आसपास थी और अभी as per the projection of another study by R I S अभी एक लाख तिरानवे हजार करोड़ की उसकी साइज है। तो बाईस हजार से लेकर के मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर एक लाख तिरानवे हजार करोड़ पर ये पिछले नौ वर्षों में पहुंचा है, लगभग आठ गुने से ज्यादा वृद्धि हुई है। ऐसे ही एक सर्विस सेक्टर का एक स्टडी हम करा रहे हैं, इसका इंटरिम रिपोर्ट हमारे पास है, वो भी लगभग एक लाख साठ हजार करोड़ की सर्विस सेक्टर की साइज भी है। तो हमारा ये जो आयुष सेक्टर है वो पे, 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 पहले ऐसा माना जाता था कि छोटा सा सेक्टर है, लेकिन अभी पिछले वर्षों में नौ वर्षों में ये तीन लाख साठ हजार करोड़ के आसपास का सेक्टर हो गया है, काफी बड़ा सेक्टर है। तो इस कॉन्फ्रेंस के माध्यम से एक्सचेंज ऑफ शेयरिंग ऑफ जो आइडियाज है, रिसर्च है, रेगुलेटरी अफेयर्स है, and exchange of the commerce भी है। तो ये एक बहुत बड़ा अपॉर्चुनिटी है। जैसे माननीय मंत्री जी ने कहा कि हमारे लिए अपॉर्चुनिटी है कि सेक्टर भारत में इतना तेजी से बढ़ा है, तो उसको हम यदि आसियान देशों में इन इस प्रकार के संवाद के माध्यम से उनके साथ हम डायलॉग करते हैं तो हमारे इस विज्ञान विधाओं को, आयुष विधाओं को, आयुर्वेदा, सिद्धा, यूनानी, होम्योपैथी, सोवा रिग्पा, योग नेचुरोपैथी, इन सब के लिए जबरदस्त स्कोप है। इसका एक कारण ये भी है कि हमारी संस्कृति कॉमन है और उन देशों में भी ये परंपराएँ उपलब्ध है, तो उन देशों के साथ हमारे संबंध भी है, बायलैटरल कोलेबोरेशंस भी है। ये सब चीजें होने से बहुत अनुकूल वातावरण है और इसके कारण ये जो कॉन्फ्रेंस हो रही है, माननीय मंत्री जी ने ये कहा कि ये कॉन्फ्रेंस हो रही है एक प्रकार का बड़ा प्लेटफॉर्म है हमारे लिए, भारत के लिए भी। और भारत और आसियान का जो ये दिल्ली डिक्लेरेशन था उसके कमिटमेंट भी था कि हम लोग इसको 10 साल तक इसको लेके जाएँगे, 10 साल के बाद फिर से मिलेंगे और बैठ करके इसके बारे में चर्चा करेंगे कि हमने ये दिल्ली डिक्लेरेशन किया, उसका फॉलोअप में क्या हुआ, तो उसकी चर्चा होने वाली है। उसके आधार पर बहुत सारे आउटकम पैरामीटर्स को भी यहाँ पर देखा जाएगा। ठीक है।
या एम के खान, हम राब्ता टाइम उर्दू डेली से। सेक्रेटरी साहब, काफ़ी लॉन्ग टाइम से आप इसको डिपार्टमेंट को देख रहे हैं, शायद पहले मेरे नज़र में सेक्रेटरी इतनी लॉन्ग टाइम आप ही हैं। मैं ये देखना चाह रहा हूँ सर, आयुष में मंत्रालय में यूनानी जो है सबसे नीचे ग्राफ पे चला गया और उसके बाद आयुर्वेदिक है, फर्स्ट नंबर पे आज की डेट में योगा है, तो ऐसा क्यों होता जा रहा है? नंबर वन। नंबर टू, जो आयुष की जो आपकी मीटिंग है इसमें चाइना को क्यों इन्वॉल्व किया? क्योंकि चाइना इस टाइम आयुर्वेदिक और जड़ी बूटियों में सबसे टॉप नंबर पे है, तो इसमें उसको क्यों इन्वॉल्व नहीं किया गया sir?
Firstly, uh, we would like to limit this conference on ASEAN Summit because that's the subject matter. Other things we can keep, take later, but I would request sir to respond, please.
हमारे आयुष मंत्रालय की जो भी सिस्टम है, आयुर्वेदा, सिद्धा, यूनानी, सोवा रिग्पा, योगा, नेचुरोपैथी एंड होम्योपैथी, सभी सिस्टम को बढ़ावा देने के लिए सरकार की तरफ से कदम उठाए गए हैं। पिछले दिनों में हमने गाजियाबाद में भी यूनानी की 700 करोड़ का एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट इंटरनेशनल स्टैंडर्ड की एक इंस्टीट्यूशन खड़ा की है,
नहीं, भारत सरकार।
भारत सरकार की है। तो अब इस सिस्टम को पिछली 9 साल के अंदर जो शक्ति दी गई है और परम आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने निरंतर इस विषय पर जो मेहनत की है, सही निर्णय ली है, सही दिशा निर्देश दी है और सपोर्ट की है। आप 2014 तक किस हालत में रहे आपको भी मालूम है। एक मामूली सा विभाग हुआ करती थे, लेकिन माननीय प्रधानमंत्री जी ने प्रधानमंत्री का दायित्वभार लेते ही साथ साथ में तुरंत उन्होंने निर्णय की है, इंडिपेंडेंट मंत्रालय गठन की है और साथ साथ में बजट का बढ़ोतरी हुई और अब कैबिनेट स्टेटस दी गई है। और इसके वजह से आज दुनिया में आयुष ने जो पहचान बनाई है थ्रू एग्जाम्पलरी सक्सेस स्टोरी, जैसे सर्विस सेक्टर में बताया है हमारे सेक्रेटरी जी ने, और मैन्युफैक्चर दोनों मिलाकर कुल मिलाकर almost close to the 4 lakhs crore market we have created only in the 9 years. So this is the growth, and for the first time under the dynamic leadership of Honorable Prime Minister, हम लोगों ने जामनगर, अपनी गांधीनगर में, नहीं नहीं, हमारी उसमें हमारी ग्लोबल जो global Ayush investment and innovation summit पहली बार के लिए हम लोगों ने पिछले साल की है, और जहां हमको 9000 करोड़ का इन्वेस्टमेंट का कमिटमेंट मिली है। तो आयुष सेक्टर में वो जो इंटरेस्ट लेवल अभी बढ़ने लगा है, even the investors are also coming very anxiously. Why? Because this like ecosystem has already been developed within the country, and that is why, and also Ayush could able to create a huge lucrative market across the globe. And the consumptions, Ayush product is now very satisfactory. As a result, market is growing and credibility is growing, acceptability is growing day by day. This is the power of Ayush created across the globe. I believe जो आपने सवाल की है, कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं है, सबको हम लोगों ने, हाँ, सिलचर में भी हमने यूनानी का संस्था हम लोगों ने शुरू की है। तो कुल मिला के देश भर में सभी व्यवस्था की सही इंफ्रास्ट्रक्चर बने, इस विषय पर मंत्रालय लगे हुए हैं और माननीय प्रधानमंत्री जी ने हमको निरंतर इस विषय पर सपोर्ट दी है। है नॉर्थ ईस्ट में तो सिलचर में हम लोगों ने ये संस्था,
सर, एक मिनट।
हाँ,
माननीय मंत्री जी, इसमें दो राय नहीं है कि आपके नेतृत्व में आयुष ने बहुत सारे काम किए हैं और इससे पहले जो आयुष का हालत था वो तो सभी देशवासी जानते हैं। लेकिन इसके साथ में जो एक सवाल मैं करना चाहूँगा कि जो ट्रेडिशनल मेडिसिन है, ट्रेडिशनल मेडिसिन पहले देश के आदिवासियों द्वारा वो लोग यूज करते थे। और अभी भी जंगल एरिया में अगर जाएंगे, नॉर्थ ईस्ट बोलिए या असम बोलिए, जितना भी ट्राइबल्स एरिया है, जनजातीय एरिया है, उसमें ट्रेडिशनल मेडिसिन का यूज अभी भी हो रहा है। लेकिन क्या सरकार ने उनको बढ़ावा देने के लिए कुछ कार्य किया है? दूसरा सवाल मंत्री जी, दूसरा सवाल ये कि अभी जो एशियन कंट्रीज का जो आप लोगों का ये जो बैठक हो रहा होगा, उसमें क्या इन आदिवासियों का कोई प्रतिनिधित्व शामिल होगा? इस पे जवाब दें। धन्यवाद।
आपकी जानकारी के लिए मैं बताना चाहता हूं, आयुष मंत्रालय ने मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर्स का साथ एक समझौता की है। देश में हमारे कुल मिलाकर 11 करोड़ के आसपास हमारे आदिवासी ट्राइबल लोग रहते हैं। तो वो जिस इलाका में रहते हैं जहां मेडिसिनल प्लांट बचे हुए हैं, तो इस विषय पर हमारे मंत्रालय और ट्राइबल मंत्रालय दोनों मिल, मिलकर उनके लिए मार्केट का व्यवस्था और उनके लिए इस अपने परंपरागत पद्धति से अपने उपार्जन को निश्चित करने के लिए भी हम लोगों ने एक साथ कदम उठाने का निर्णय किया है। और इस बैठक में विशेष रूप से जो कॉन्फ्रेंस होंगे उसमें एक्सपर्ट का पार्टिसिपेशन होंगे, तो एक्सपर्ट कहीं से भी हो सकता है, लेकिन सारी कॉन्फ्रेंस को सफल बनाने के लिए हमारा आइडिया एक्सचेंज होंगे और उनकी जो भी एक्सपीरियंस वो भी वो बताएंगे और भविष्य में हमको कैसा रोड मैप प्रस्तुत करना है। आसियान कंट्री का साथ हिंदुस्तान का जो 30 साल से अधिक समय का हमारा अच्छा रिश्ता है, इस रिश्ता को बढ़ावा देने के लिए हम परंपरागत चिकित्सा पद्धति से कैसे जोड़ सकते हैं एक साथ मिलकर इन्वेस्टमेंट, ट्रेडिंग और साथ साथ में रिसर्च और रेगुलेटरी फ्रेमवर्क के सिलसिले में हम डिटेल पे चर्चा करेंगे।
Madam.
पहले तो मेरा बहुत बहुत शुभकामनाएं मंत्री जी, बहुत अच्छा ये आयुष का आपने किया है। I am Santosh Mehta, मैं इंडिपेंडेंट जर्नलिस्ट हूँ, पर इन चीज़ों पे बहुत लिखती भी रहती हूँ। तो मेरा एक आपसे खास सवाल है कि जैसे आपकी मिनिस्ट्री द्वारा क्या-क्या और प्रयास किए जा रहे हैं कि ये आयुष जो है वो जन-जन तक पहुँचे, और दूसरा ये कि जो मिनिस्ट्री द्वारा आप कह रहे हैं कि रिसर्च और प्रोजेक्ट चला रहे हैं, वो क्या आपके वेबसाइट पे अवेलेबल है? क्योंकि हम लोग क्या है, कई बारी इनवाइट नहीं होता तो हमें पता भी नहीं चलता है। तो मैं चाहती हूँ कि काफ़ी चीज़ें जो है आगे तक पहुँचे।
हमारे जो नेशनल आयुष मिशन, मिशन के जरिए आपको विलेज लेवल तक हमारे जो इंफ्रास्ट्रक्चर बने, चिकित्सा उपलब्ध हो, इसके लिए ये सुविधा रखा गया है। और आपको मालूम है health is a state subject. राज्य सरकार जब वो अपने प्रपोजल भेजेंगे स्टेट एनुअल एक्शन प्लान के मुताबिक, उसी प्रपोजल को हमारी तरफ से मान्यता दिया जाता है और स्टेट गवर्नमेंट और सेंट्रल गवर्नमेंट एक साथ मिलकर सारी प्रक्रिया को आगे बढ़ाने के लिए हम काम में हमेशा लगती है। तो आपके सवाल का ही जवाब है और हमारा जो भी इंफॉर्मेशन वो अपने पोर्टल में उपलब्ध है। आयुष पोर्टल पे आप जाइए, अपडेटेड है, जो भी latest information, everything will be made available for you. And for your information, Ayush portal में आपको बताऊं, 37 numbers of research, thousand, seven thousand like numbers of research like paper का जो आउटकम है उस पर अपलोड किया गया है। आप उसको भी देख सकते हैं कि रिसर्च के सिलसिले, अनुसंधान के सिलसिले में आयुष ने कितना तक अपनी प्रगति हासिल की है और इसको बढ़ावा देने में सही कदम उठाए हैं।
मंत्री जी, अ,
और हमारे 12,500 जो हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर देश के अलग-अलग प्रांतों पर मतलब उसको बनाने के लिए हमने कदम उठाए हैं एंड अगले दिनों में, कम दिनों के अंदर उसको पूरा करेंगे हम। माननीय प्रधानमंत्री जी का ही निर्देश है। और इस बार हम लोगों को नेशनल आयुष मिशन में 1200 करोड़ का बजट प्रोविजन रखा गया है। तो इसलिए हम चाहते हैं कि राज्य सरकार अधिक से अधिक हमें प्रपोजल भेजे। और हमारे, आ, आपको भी मालूम है इंटीग्रेटिव जो मेडिसिनल के सिलसिले में दोनों मॉडर्न एंड ट्रेडिशनल एक साथ, एक साथ एक holistic working relationship build up करने के लिए हम लगे हुए हैं। माननीय प्रधानमंत्री जी का निर्देश स्पष्ट है, दोनों मंत्रालय एक साथ मिलकर काम करें। दोनों मंत्रालय का लक्ष्य एक ही है, prevention of disease, preservation of health and promotion of health, यानी कि प्रिवेंटिव एंड क्यूरेटिव। क्योंकि ये हमारा लक्ष्य है कि हम एक साथ मिलकर काम करें। इसलिए आपने देखा है कि एम्स से लेकर स्टेट लेवल हॉस्पिटल हो, डिस्ट्रिक्ट लेवल हो, community health centre, primary health centre, health wellness centre, up to grass root level तक दोनों सिस्टम उपलब्ध किया जाए, ट्रेडिशनल एंड मॉडर्न, ताकि जनता की चॉइस के मुताबिक हम चिकित्सा व्यवस्था को आगे बढ़ाने में सफल रहे।
मंत्री जी, मैं ब्रह्म प्रकाश दुबे हूँ जी न्यूज़ से। आ, मेरा सवाल यह है कि इस मंत्रालय की शुरुआत से ये कहा जा रहा था कि जो ट्रेडिशनल मेडिसिन है उनको सरकार सूचीबद्ध करेगी देश भर में, चाहे ट्राइबल इलाके का हो या जहां जहां चलती हैं। तो अभी तक कितनी ऐसी ट्रेडिशनल मेडिसिन सूचीबद्ध हुई हैं? और दूसरा, आसियान कंट्रीज के साथ जो आपका डिस्कशन होगा, क्या आगे इस बात की पॉसिबिलिटी है कि जो उनके एक्सपर्ट्स हैं या हमारे एक्सपर्ट्स हैं आपस में एक्सचेंज हों या ट्रेडिशनल मेडिसिन एक्सचेंज हो? Thank you.
सर मैं मनीष एनके टीवी से। मैं ये जानना चाहता हूँ जो आजकल लोग आयुर्वेद को ज़्यादा अपना रहे हैं एलोपैथी के कंसर्न में, तो क्या ऑनलाइन होम डिलीवरी सिस्टम को लेकर कुछ मंत्रालय काम कर रहा है ताकि जो जन जन तक ज़्यादा आयुर्वेद की दवा जो मेडिसिन हैं वो उन, उन तक पहुँच सकें? क्या कोई ऐसा online order system, delivery system पे काम हो रहा है कि अलग इस पे किसी सिस्टम के साथ टाई अप?
तो जनौषधि केंद्रों के साथ आयुष मंत्रालय का सहयोग है, तो जनौषधि केंद्र पर बहुत सारी आयुर्वेद की औषधि मिल रही है, बाकी विधाओं की भी मिलती है। ऑनलाइन के लिए भी पिछले दिनों हमारे माननीय मंत्री जी ने अमेजोन का एक स्पेसिफिक पोर्टल ऑन आयुष उन्होंने माननीय मंत्री जी ने लॉन्च किया और इसमें हम प्राइवेट सेक्टर को बढ़ावा देते हैं। इसमें आपकी जानकारी देना चाहूँगा कि आयुष में भी एक शेड्यूल ई ड्रग का पूरा एक कंपोनेंट है which can only be available to the patients with the prescription, और वो चिकित्सक की सतत निगरानी में ही ले सकते हैं। उसको हम ऑनलाइन माध्यम से अवेल कराने के पक्ष में नहीं है, लेकिन बाकी औषधियों के लिए इस प्रकार के कार्य चल रहे हैं।
ठीक है,
हमारी कंट्री और एशियन कंट्रीज इन बिटवीन कई सारे ऐसे बोगस एडवर्टाइजमेंट्स आए दिन आता रहता है, पेपरों में बड़े-बड़े विज्ञापन भी आते हैं छोटे-छोटे कि हमने कैंसर की दवा खोज ली, हमने, अ, अ, वजन कम करने की दवा खोज ली, अपनी हाइट बढ़ाइए, कम करिए। कुछ बाबा लोग भी ऐसे आ गए कि हमारा चूरन खाइए, हमारा पाउडर खाइए, वेट बढ़ेगा। तो क्या सरकार की कोई ऐसी पॉलिसी है कि ऐसे बोगस विज्ञापनों पे कोई प्रतिबंध लगाया जाए? ये फॉरेन से भी, इन्हीं कंट्री से भी ज्यादा इस तरह के विज्ञापन आते हैं सर।
हमारे फार्माकोविजिलेंस है, मिसलीडिंग एडवर्टाइजमेंट के सिलसिले में कार्रवाई करने के लिए ये हमारे संस्था लगी हुई है। और आखिरी में एक बात बताऊँ कि आप सबको भी मालूम है, पिछली 21 जून अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस परम आदरणीय प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में यूएन की मुख्य कार्यालय में 135 देशों का प्रतिनिधि के साथ उनके नेतृत्व में जो योगा डेमोन्स्ट्रेशन हुई, जो Guinness book of world record में एक स्थान प्राप्त की है। तो इसलिए आज एक बात तो स्पष्ट है, माननीय प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में आज दुनिया के मानव समाज योग के माध्यम से अब जुड़ गए हैं। So I believe this is the unique success story in the sector of traditional system of medicine.
particularly yoga, and every Indian is inspired out of this achievement, and we must give full credit to Honorable Prime Minister Narendra Modi ji because of his vision, because of his untiring effort, sincerity, commitment, dedication, this achievement become a possible and reality. And that is why our journey is very clear, and as he has given a very clear direction to us to integrate the world through the principle of Vasudhaiva Kutumbakam. And with this principle, this particular event will also be organized, and it will be held on the 20th of this month. And I expect, respected media friend, please extend your support and support. Thank you.